Hello guys, welcome to my channel. Guys PT mock test में आप सभी स्वागत है। तो गारंटी लेता हूं इससे बेहतरीन मॉक टेस्ट आपको यहां पर पूरे यूट्यूब पर नहीं मिलने वाला है। तो कुछ प्रश्न देखिएगा, उसके बाद आपको लगे कि हाँ ये पूरा वीडियो हमको देखना चाहिए, बहुत ही हेल्पफुल होगा हमारे पीटी एग्जाम के लिए। तो चलिए पहले क्वेश्चन से शुरुआत कर लेते हैं। उससे पहले बता दूं कि वीडियो को लाइक जरूर कर दें और भी प्रैक्टिस सेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखें। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे देख लेंगे। देखिए पाँच क्वेश्चन आपके हिस्ट्री के आने हैं, उनसे यहाँ पे शुरुआत करते हैं। तो कहते क्या हैं, निम्न में से किसे अशोक ने न्यायिक प्रशासन के लिए नियुक्त किया था। ठीक, न्यायिक प्रशासन के लिए जो अशोक थे इन्होंने नियुक्त किया था, किसे नियुक्त किया था? तो याद रखिए वो रज्जुक हुआ करते थे। ठीक है, रज्जुक जो थे उनको नियुक्त किया था अशोक ने। अब अशोक जो है ये कहाँ है, याद रखेंगे मौर्य काल से संबंधित हैं। ठीक है, और ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बेसिकली इनको प्रियदर्शी के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, कई जगह आपको मेंशन करते हुए मिलता हुआ है। ठीक है, और इन्होंने क्या किया था, कलिंग का युद्ध के बाद ही युद्ध नीति त्याग दी थी। ठीक है, और उसके बाद बौद्ध धर्म की ओर अग्रसित हो गए थे। क्वेश्चन नंबर दो में देखिएगा तो कहते क्या हैं कि औरंगजेब के विरुद्ध सोलह सौ अड़सठ के जाट विद्रोह के नेता कौन थे? औरंगजेब जो थे उनके विरुद्ध जो मुगल नेता ये आपके शासक थे, तो इनके खिलाफ यहाँ पर जो जाट विद्रोह हुआ अठारह सौ अड़सठ का, उस समय जो नेता हुआ करते थे वो थे यहाँ पर गोकुल। ठीक है, गोकुल नेता जो था वो इसका नेतृत्व किया था जाट विद्रोह सोलह सौ अड़सठ का। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे एकदम करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे तो कहते क्या हैं, कूका विद्रोह कहाँ हुआ था। ठीक है, कूका विद्रोह जो बहुत बार एग्जाम में आपके पूछा जाता है, तो कूका संबंधित है आपका पंजाब से। ठीक है, कूका विद्रोह ये पंजाब से संबंधित है, इसको याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, क्वेश्चन नंबर अगर चार में देखिएगा तो यहाँ पर आपको क्या करना है, मैच करना है। ठीक है, मैच करना है तो वो आपको यहाँ पर बताना है। तो चलिए मैं आपको पूरा क्वेश्चन इसमें आपको दिखा देता हूँ। तो इसमें क्या है, जो जैन धर्म के यहाँ पर तीर्थकर हुआ करते थे उनसे संबंधित यहाँ पर आपको जो प्रतिमा लक्षण है वो यानी किससे डिनोट किए जाते हैं, किसका प्रतीक चिन्ह है, ये आपको बताना है। तो देखिएगा पहला जो आदिनाथ हैं, ठीक है, आदिनाथ किससे संबंधित हैं, ये हो जाएंगे वृषभ से। ठीक है, ये संबंधित है वृषभ से। फिर मल्लिनाथ की बात कर लेंगे तो दोस्तों ये संबंधित है जल कलश से। फिर अगर पार्श्वनाथ की बात करेंगे तो ये संबंधित हो जाएंगे सर्प से। ठीक है, अब इसके बाद आते हैं संभवनाथ जो अश्व से संबंधित होंगे। ठीक है, तो आपका ये क्रम बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी कि वन फोर थ्री टू। ठीक है, वन फोर थ्री टू ये क्रम सही होगा। तो अगर देखें यहाँ पे ऑप्शन में तो आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे एकदम करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच में देखेंगे। पाँच में कहते क्या हैं कि जो इक्ता प्रणाली है ना, ये किसने प्रारंभ करी थी। ठीक है, एक प्रणाली है इक्ता प्रणाली, तो इस इक्ता प्रणाली को प्रारंभ करने का श्रेय किसको जाता है, तो पाँच का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे इल्तुतमिश। ठीक है, जो इल्तुतमिश थे इनको इक्ता प्रणाली का श्रेय दिया जाता है, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, अब देखिए पांच क्वेश्चन आपके राष्ट्रीय आंदोलन से आने हैं, तो उसमें ये देखिए छठे में क्वेश्चन कहता है कि भगत सिंह को फांसी की सज़ा सुनाने वाला न्यायाधीश निम्नलिखित में से कौन था। ठीक है, भगत सिंह को जो फांसी की सज़ा सुनाई गई उस समय न्यायाधीश कौन था? तो सभी को पता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे न्यायाधीश पूछा जा सकता है, कई बार पूछा भी गया, तो ये हो जाएंगे जेसी हिल्टन, ठीक है। जेसी हिल्टन के द्वारा इन फांसी की सज़ा इनको सुनाई गई थी, तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो देखिएगा, उससे पहले एक चीज़ बता दूँ कि अगर आपको पीडीएफ चाहिए, ठीक है, तो बहत्तर अड़तीस अस्सी चालीस इक्यासी पे हमको व्हाट्सएप कर दीजिए। पूरा पीटी का कोर्स आपको सिर्फ चालीस रुपये में मिल जाएगा, ठीक है। बहुत सारे प्रश्न है उसमें, अगर सारे पढ़ के जाएंगे तो निश्चित रूप से आपका परसेंटाइल बहुत ही ज़्यादा अच्छा होगा, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा। अगले में कहते क्या है यहाँ पर, तो क्वेश्चन नंबर सात में आपको मैच करना है। तो देखिएगा जो लैंड होल्डर सोसाइटी थी ना, इसकी स्थापना किसके द्वारा करी गई थी, ठीक है, लैंड होल्डर सोसाइटी की। तो यहाँ पे एक जो मैच हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा यहाँ पर आपका द्वारकानाथ टैगोर, ठीक है। द्वारकानाथ टैगोर के द्वारा लैंड होल्डर सोसाइटी और ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी जो है इसकी स्थापना किसके द्वारा करी गई, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे विलियम एडम्स, ठीक है, विलियम एडम्स के द्वारा करी। अब इंडियन लीग आता है, तो इंडियन लीग जो है उसकी स्थापना किसके द्वारा करी गई, तो ये हो जाएंगे आपके शिशिर कुमार घोष, ठीक है, इंडियन लीग। और इंडियन एसोसिएशन जो है वो हो जाएगी एम एन बनर्जी। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे एकदम करेक्ट हो जाएगा। ये चारों आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट, इसको देख के जाइएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा, तो कहते क्या हैं कि महाराष्ट्र में रामोसी कृषक जत्था किसने स्थापित किया, ठीक है। रामोसी कृषक जत्था जो है, जत्थे का मतलब क्या होता है, जैसे कुछ लोग वहाँ पर होते हैं, जैसे मान लीजिए पचास लोग हैं तो उसको जत्था कहा जा सकता है। तो आठ का राइट आंसर होगा क्या, वो हो जाएगा यहाँ पे वासुदेव बलवंत फड़के, ठीक है। महाराष्ट्र का रा, रामोसी कृषक जत्था की बात कर रहे हैं तो वासुदेव बलवंत फड़के इसके करेक्ट आंसर हो जाएंगे, इन्होंने इसको स्थापित किया था। क्वेश्चन नंबर नौ में देखिएगा, तो कहते क्या हैं, जो आपका कानपुर क्षेत्र मुकदमा है ना, कब हुआ था, ठीक है। कानपुर का जो यहाँ पे संयंत्र है, ये मुकदमा कब हुआ था, तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर हो जाएगा नौ का, वो हो जाएगा ए, उन्नीस सौ चौबीस में ये कानपुर षड्यंत्र मुकदमा हुआ था। क्वेश्चन नंबर दस में देखिएगा, तो कहते क्या है, जो अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन है ना, इसकी स्थापना किसके द्वारा करी गई, ठीक है। अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन की स्थापना किसने करी, तो दस का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए, यानी कि महात्मा गांधी के द्वारा इसकी स्थापना करी गई, अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन। एक देखिए अहमदाबाद मिल, यहाँ पे जो मजदूर मिल आंदोलन था वो किससे संबंधित, वो भी महात्मा गांधी से ही संबंधित है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा, तो कहते हैं जो डेटम लाइंस होती हैं वो होती हैं, ठीक है। जो डेटम लाइन या फिर डेटम रेखाएं हैं वो क्या हैं, तो ग्यारह का राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर, वो हो जाएगा यहाँ पर आपका समुद्र तल की क्षैतिज रेखा को हम डेटम लाइन कह के पुकारते हैं, ठीक है। क्या होगा, horizontal line of sea level, ठीक है, याद रखेंगे ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इनको हम डेटम रेखा या फिर डेटम लाइन के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा, अगले में कहते क्या हैं कि भारत का देशांतरी विस्तार में लगभग कितने डिग्री का अंतर है? ठीक है, भारत में जो देशांतरी विस्तार है ना, देशांतरी, ठीक है, उसमें कितने डिग्री का अंतर आपको देखने को मिलता है? तो ये होगा कि आपको तीस डिग्री, ठीक है, उसमें तीस डिग्री अंतर देखने को मिलता है देशांतरी विस्तार में। ये होगा आपका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन जो कहता है यहाँ पर कि कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग दिल्ली और कोलकाता को मथुरा और बनारस के रास्ते से जोड़ता है? ठीक है, दिल्ली और कोलकाता को जो मथुरा और बनारस के रास्ते से जोड़ता है उस नेशनल हाईवे यानी एनएच का नाम बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, हो जाएगा एन एच टू। ठीक, एन एच टू के द्वारा इसको जोड़ा जाता है, याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे तो कहते क्या हैं कि चिपको आंदोलन मूल रूप से किसके विरुद्ध हुआ था? ठीक है, जो चिपको आंदोलन है ये मूल रूप से किसके विरुद्ध हुआ था? तो याद रखेंगे ये हो जाएगा आपका चौदह का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। ठीक है, ये वन कटाई के विरुद्ध में हुआ था, ये उत्तराखंड के चमोली से स्टार्ट हुआ था। ठीक है, चमोली से स्टार्ट हुआ था, बहुगुणा जोशी जो थे उन्होंने इसको शुरुआत किया था। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पर। अगला क्वेश्चन देखिए तो कहते हैं निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह मुख्यतः लौह अयस्क का निर्यात करता है? बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, लौह अयस्क का निर्यात करने वाला एकमात्र बंदरगाह कौन सा है? तो पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा पारादीप। ठीक है, पारादीप जो है हल्दिया का, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर मुख्यतः लौह अयस्क है, जो आयरन ओर है ना, वही यहाँ पर आपको सप्लाई किया जाता है, इसी से यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन होता है। क्वेश्चन नंबर सोलह कहते हैं ना कि हमारे देश के किस क्षेत्र में अर्ध बेरोजगारी पाई जाती है? ठीक है, हमारे देश के किस क्षेत्र में अर्ध बेरोजगारी पाई जाती है? तो ये क्षेत्र कौन सा है ये आपको बताना है। तो अर्ध बेरोजगारी का मतलब क्या है? सेमी अनएम्प्लॉयमेंट मतलब है यहाँ पर कुछ दिन उनके पास काम होता है, उसके बाद काम नहीं होता है। तो सोलह का राइट आंसर होगा क्या? ये प्राथमिक क्षेत्र होता है। ठीक है, जो प्राइमरी सेक्टर है अपने भारत का, वहाँ पर आपको ऐसी सेमी अनएम्प्लॉयमेंट देखने को मिल जाती है। क्वेश्चन नंबर सत्रह कहता है यहाँ पर कि भारत में आर्थिक नियोजन का स्वरूप जो है वो कैसा है? ठीक है, भारत में जो आर्थिक नियोजन का स्वरूप है वो कैसा है? तो सत्रह का जो राइट आंसर है दोस्तों वो क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी। ठीक, क्या होगा? बेसिकली यहाँ पे ये विकेंद्रीकृत है, निर्देशात्मक है और समाजवादी और पूंजीवादी तत्वों का समन्वय है। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा क्योंकि यहाँ पे तीनों पॉइंट जो हैं ये आर्थिक नियोजन का स्वरूप दर्शाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा तो अगले में कहते क्या हैं यहाँ पर अट्ठारह में कि राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन कब प्रारंभ हुआ? ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन जो इस प्रारंभ हुआ वो कब प्रारंभ हुआ? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों अट्ठारह का, वो हो जाएगा आपका यहाँ पर बी दो हज़ार पाँच। ठीक है, सन दो हज़ार पाँच में राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन की प्रारंभ होती है, तो ये बी आपका करेक्ट है। अगला क्वेश्चन कहता क्या है कि निम्नलिखित में से किसके द्वारा मानव विकास सूचकांक को विकसित किया गया, ठीक है, किसके द्वारा मानव विकास सूचकांक, ठीक है, जो आपका वो विकसित किया गया, तो याद रखेंगे इसका जो राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस का वो हो जाएगा यहाँ पर आपका यूएनडीपी, ठीक है। यूएनडीपी जो है वो आप जानते हैं कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जारी करता है हर साल और इसकी यहाँ पे पूछा भी जाता है, ठीक है। तो किसके द्वारा ये डेवलप किया गया, ये यूएनडीपी के द्वारा यहाँ पर एचडीआई डेवलप किया गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा तो बीस में कहते क्या हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत में ग्रामीण रोजगार का सबसे बड़ा कार्यक्रम है, ठीक है। भारत में जो ग्रामीण रोजगार है इसका सबसे बड़ा कार्यक्रम कौन सा हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बीस का ए वाला, ठीक है। मनरेगा इसकी स्थापना जब हुई थी तो वो डेट थी यहाँ पे दो हज़ार छः, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर देखिए पहले नरेगा हुआ करता दो हज़ार छः में, फिर महात्मा गांधी का नाम जब जोड़ा गया इसमें तब ये दो हज़ार नौ डेट थी, ठीक है, दो हज़ार नौ। तो राष्ट्रीय रोजगार इसमें होता क्या है, सौ दिन का रोजगार प्रदान किया जाता है जो लोग यहाँ पर बेरोजगार हैं, ठीक है। वरना अगर ऐसा नहीं होता तो वरना उनको बेरोजगारी भत्ता के तौर पे भी कुछ राशि दी जाती है। क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पे इक्कीस में तो कहते क्या हैं कि राज्य में महाधिवक्ता का पद उल्लेख भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है, ठीक है। जो महाधिवक्ता हैं बेसिकली यहाँ पे देखिए बात कर लेते हैं, ठीक है, महाधिवक्ता की, तो ये आपको उल्लेखित मिलता है अनुच्छेद एक सौ पैंसठ में, ठीक है। ये अनुच्छेद एक सौ पैंसठ में राज्य की बात कर रहे हैं, राज्य के महाधिवक्ता, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा तो कहते क्या हैं यहाँ पर आपका, तो इसमें आपका जो आपका डीपीएसपी है, ठीक है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो भाग चार में मेंशन है, तो कहते हैं इसमें क्या चीज़ आपको नीति निर्देशक तत्व में देखने को मिलती है, तो समान कार्य के लिए समान वेतन ये देखने को नहीं मिलता, लेकिन आपका समान नागरिक संहिता जो है अनुच्छेद चौवालीस, ठीक है, समान नागरिक संहिता अनुच्छेद चौवालीस में ये आपको देखने को मिल जाती है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा तो कहते हैं तेईस में कि संविधान के किस भाग को न्यायालय के द्वारा परिवर्तनीय नहीं कराया जा सकता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए कौन सा भाग है जो न्यायालय के द्वारा भी यहाँ पे इसमें चेंज नहीं किया जा सकता है, ठीक है, कोर्ट के द्वारा भी यहाँ पे कोई भी चेंज नहीं किया जा सकता है, तो भाग कौन सा है, तो तेईस का राइट आंसर हो जाएगा भाग चार, ठीक है। भाग चार जो है ये आपका करेक्ट है, इसमें चेंज नहीं किया जा सकता है कोर्ट के द्वारा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर है यहाँ देखिए चौबीस, तो कहता क्या है कि विधान परिषद किसी साधारण विधेयक को अधिकतम एक बार में कितने समय तक रोक सकती है, ठीक है। अब देखिए विधान परिषद जो है ना वो क्या करती है, किसी विधेयक को जो साधारण विधेयक होता है उसको रोक सकती है, तो वो कितने समय के लिए रोका जा सकता है, तो वो हो जाता है तीन माह के लिए, ठीक है। तीन माह के लिए इसको रोक दिया जाता है और तीन माह तक अगर यहाँ पे कोई कार्रवाई नहीं होती है तो स्वतः ये पारित हो जाता है, ठीक है। विधान परिषद में ये तीन माह तक रोका जा सकता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा तो कहते क्या है यहाँ पर कि भारत के संविधान का कौन सा भाग संविधान के आदेशों की घोषणा करता है? ठीक है, संविधान का कौन सा भाग है जो संविधान के आदेशों की घोषणा करता है? तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर होगा आपके लिए यहाँ पर उद्देशिका। ठीक है, जो प्रियम्बल है, जिसको यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन की आत्मा कहा जाता है, संविधान की आत्मा कहा जाता है, उद्देशिका या प्रियम्बल, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये आदेशों की घोषणा करता है संविधान के, क्योंकि यहाँ देखिए प्रियम्बल अगर आप पढ़ लेते हैं तो लगभग लगभग आपको बहुत सारी चीज़ें संविधान के बारे में क्लियर हो जाती हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा, तो कहते क्या हैं, साइंस के आपके पाँच क्वेश्चन आने हैं, उनको देखिएगा। कहते हैं कि जब प्रतृप्ति एवं प्यास के केंद्र मानव मस्तिष्क के किस भाग में अवस्थित होते हैं? इंग्लिश में नहीं समझ में आया, हिंदी में इंग्लिश में समझिए। Human brain are the centre of the satiety and thirst located. ठीक है, जो आपकी प्यास लगती है, भूख लगती है, उसके लिए यहाँ पे मानव मस्तिष्क के कौन सा भाग काम करता है या फिर अवस्थित रहता है? तो छब्बीस का राइट आंसर हो जाएगा हाइपोथैलेमस। ठीक है, अब हाइपोथैलेमस आया है तो इससे चीज़ रिलेटेड देख लीजिएगा, तो जो आपका आ, आ, जो कंट्रोल होता है ना, ठीक है, आपकी बॉडी का टेम्परेचर कंट्रोल होता है, वो हाइपोथैलेमस के द्वारा किया जाता है। ठीक है, याद रखेंगे ये भी आपका बहुत बार पूछा जाने वाला प्रश्न है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख लेंगे। तो इसमें कहते क्या हैं कि जल के आयतन में क्या परिवर्तन होगा जब तापमान नौ डिग्री से गिराकर तीन डिग्री सेल्सियस कर दिया जाए। आयतन की बात कर रहे हैं, आयतन का मतलब क्या है यहाँ पर वॉल्यूम। ठीक है, वॉल्यूम को अगर यहाँ पर हम नौ डिग्री सेल्सियस से गिरा दिया जाए और तीन डिग्री सेल्सियस पर चेंज कर दिया जाए तो इसमें होगा क्या? देखिए इसके ऑप्शन की तरफ चलते हैं। तो बेसिकली इसमें होता क्या है, जो वॉल्यूम होता है ना वो पहले तो घटता है और उसके बाद यहाँ पर बढ़ जाता है। ठीक है, वॉल्यूम जो है पहले घट जाता है, उसके बाद वॉल्यूम बढ़ जाता है। तो ये यहाँ पे प्रक्रिया होती है अगर आप इसको नाइन डिग्री से तीन डिग्री सेल्सियस के बीच में अचानक से गिरा देते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस क्या कहता है, चलिए कहते हैं जब किसी झील की तली से उठकर वायु का बुलबुला ऊपरी सतह पर आएगा तो उसका आकार क्या हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए, अब झील में से अगर कोई बुलबुला ऊपर उसकी सतह पर आ रहा है तो उस पर आकार पे फ़र्क क्या पड़ता है, तो देखिए वो क्या होता है, वो बढ़ जाता है। ठीक है, अंदर से तो छोटा आएगा लेकिन जो उसकी सतह पे आएगा तो वो हो जाएगा यहाँ पर आपको उसका साइज़ बढ़ा हुआ देखने को मिल सकता है। तो क्या कर जाएगा, साइज इसका इंक्रीज कर जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पर। अगले क्वेश्चन की बात करिए तो कहते हैं यहाँ पर उनतीस में निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है। ठीक है, इसमें से कौन सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। तो देखिए वायु द्वारा बोलते हैं कि बाई एयर टीबी होता है, ये यहाँ पर आपको बताया गया। फिर यहाँ पे पानी द्वारा हैजा होता है, ये आपको पॉइंट दिए हुए हैं। अब इसमें समझने वाली बात ये देखिएगा, ये वायु द्वारा टीबी होता है, बिल्कुल ठीक है, ये होता है। ठीक है, फिर कहते हैं यहाँ पर कि पानी द्वारा हैजा होता है, तो ये भी चीज़ यहाँ पर होती है। ठीक है, यहाँ पर होती है। फिर संपर्क से सिफिलिस होता है, ये भी होता है। जो आपका टिटनेस होता है ये वायरस से नहीं होता है, इसको याद रखेंगे, यही आपका यहाँ पे गलत हो जाएगा। तो कौन सुमेलित नहीं पूछा गया, तो वायु द्वारा टीबी, संपर्क द्वारा सिफिलिस, पानी द्वारा हैजा होता है, लेकिन टिटनेस जो है वो आपका विषाणु द्वारा नहीं होता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर अब यहाँ पे तीस में देखेंगे तो कहते हैं इनमें से कौन सा सुमेलित जो है नहीं है, सुमेलित नहीं है ये आपको बताना। तीस में होगा क्या, तो देखिएगा एक तो आपका यूरेनियम जो है वो परमाणु बम इससे बनते हैं, ये सही है। मैग्नीशियम ऑक्साइड जो है ये आपका शुष्क सेल होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड ये संचायक सेल होता है, यानी कि ये आपका एक्यूमुलेटिव सेल होता है और ये ड्राई रॉक होते हैं, ठीक है। ये आपका एटॉमिक बम में यूज होता है और जो पोटेशियम क्लोराइड होता है वो माचिस में यूज नहीं होता है, ठीक है, याद रखेंगे, यही आपका करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे एकदम सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिएगा। अब मैथ के क्वेश्चन लेने से पहले क्या करेंगे हम यहाँ पे आपका जो जनरल अवेयरनेस का सेक्शन है, ठीक है, और यहाँ पर आपका करंट अफेयर का सेक्शन, इनको पहले लेते तो उसके रिदम बन जाएगा कि आपका करंट वगैरह जो जीके वगैरह जो है एक साथ हो गया, उसके बाद आपका रीजनिंग वगैरह सब करेंगे। तो चलिए अब करंट अफेयर के प्रश्नों को देख लेते हैं। करंट अफेयर आपके एग्जाम में आना है दस नंबर का और बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। तो कहते हैं यहाँ पर कि कोलोकेशन का मुद्रा इन दिनों चर्चा में है या किस क्षेत्र से संबंधित है, ठीक है। कोलोकेशन का मुद्रा इन दिनों चर्चा में है या किस क्षेत्र से संबंधित है, तो याद रखेंगे बेसिकली यहाँ पे करेंसी ऑफ कोलोकेशन जो संबंधित है वो रहेगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि शेयर बाजार से संबंधित है, ये करंट में अभी हाल ही में चल रहा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा तो कहते हैं कि दिल्ली सरकार के बजट 2021 का क्या नाम था जिसको तहत आर्म्ड फोर्सेज प्रिपरेटरी स्कूल पहले बैच के लिए प्रवेश ले रहा है, ठीक है। याद रखेंगे दिल्ली सरकार का 2021 का क्या नाम था जिसमें यहाँ पर आप बताएंगे कि जो आर्म्ड फोर्सेज थी ना उससे रिलेटेड ये बैच है। तो बानवे बावन का राइट आंसर हो जाएगा आपका देशभक्ति बजट, ठीक है, देशभक्ति बजट के नाम से आता, याद रखेंगे, अच्छा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए तो कहते हैं यहाँ पर कि इस क्षेत्र के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए विश्व एनजीओ दिवस किस तारीख को मनाया जाता है, ठीक है। विश्व एनजीओ दिवस की हम बात करें, ठीक है, एनजीओ दिवस जो है वो किस तारीख को मनाया जाता है, तो तिरपन का जो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पर सी, ठीक है। सत्ताईस मार्च को हम विश्व एनजीओ दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। तो एनजीओ जो आप सभी जानते हैं ये फ्री निःशुल्क सेवा करते हैं, किसी भी अगर क्षेत्र से संबंधित हमारे शिक्षा से संबंधित है तो ये लोग शिक्षा के तौर पर ज़्यादातर यहाँ पर निःशुल्क ही प्रदान करते हैं और ये डोनेशन प्राप्त करते हैं कुछ बड़े बड़े सेक्टर से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर देखिए चौवन कहता क्या है कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की अगर बात कर लेते हैं और उसके साथ साथ नेशनल स्टॉक एक्सचेंज जो है पच्चीस फरवरी 2022 को कौन सा स्टॉक सेटलमेंट सिस्टम शुरू किया है, ठीक है। इन्होंने कौन सा एक स्टॉक सेटलमेंट सिस्टम शुरू किया है, तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा चौवन का, वो हो जाएगा यहाँ पर आपका बी, यानी कि टी प्लस वन यहाँ पे रखा गया है, इसका नाम याद रखेंगे, ठीक है। ये एक सिस्टम है स्टॉक सेटलमेंट सिस्टम, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा। अगले क्वेश्चन में देखेंगे तो कहते हैं यहाँ पर कि ब्रिक वर्क्स रेटिंग ने वित्त वर्ष 2022 के लिए भारत की जीडीपी वृद्धि का अनुमान 8.5 से 9 परसेंट से कितना परसेंट कम कर दिया है, ठीक है। पहले जो उन्होंने बोला था ब्रिक्स वर्क रेटिंग ने कि 8.5 से लेकर के 9 परसेंट के बीच में इसका यहाँ पर रह सकता है, लेकिन इसको चेंज कर दिया इन्होंने, तो वो कितना किया है, तो 55 का राइट आंसर हो जाएगा 8.3, ठीक है। इसको कितना कर दिया, 8.3 कर दिया, यानी कि उनका मानना है कि इस समय जो जीडीपी है भारत की दो हज़ार बाईस और तेईस में वो गिर जाएगी, ठीक है, वो आठ पॉइंट तीन परसेंट बचेगी। पहले इनका मानना था कि ज़्यादा रहेगी। अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि ट्रॉपिकल चक्रवात इमारती ने हाल ही में किस देश में दस्तक दी है? ठीक है, एक ट्रॉपिकल जो आपका साइक्लोन है जिसका नाम इमराती है, तो इन्होंने हाल ही में किस देश में अपनी दस्तक दी? तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी कि जो मेडागास्कर है ना वहाँ पर इसने दस्तक दी, यानी कि वहाँ पर इसका लैंडफॉल हुआ। याद रखेंगे ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये बेसिकली यहाँ पे आपका साइक्लोन है इमारती मेडागास्कर से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर अगला क्या कहता है कि भारत में ट्विटर के लिए सार्वजनिक नीति के प्रमुख के रूप में किसे चुना गया है? ठीक है, ट्विटर के लिए सार्वजनिक नियुक्ति। अब देखिए ट्विटर के यहाँ पर देखिए जो आपका सीईओ है वो कौन से हैं, सभी को पता है, इंडियन है, ये है पराग अग्रवाल। ठीक है, ये नीति आयोग के सीईओ हैं, माफ़ कीजिएगा नीति आयोग के कौन से हैं, वो सुमन के बेरी हैं। ये भी अगर दिमाग में आ गया तो भी बता देता हूँ। पराग जो हैं ये आपके ट्विटर के हैं। अब इसी के संबंध में यहाँ पर सार्वजनिक नीति के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया, तो वो कौन है, वो हो जाएंगे समीरन गुप्ता। ठीक है, कौन, समीरन गुप्ता को नियुक्त किया गया। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे एकदम करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। तो कहते हैं कि किस टेनिस खिलाड़ी ने मैक्सिकन ओपन 2022 जीतकर यहाँ पर वो जीता है बेसिकली। तो इसको एक और नाम दिया गया है, यानी कि अकापुल्को खिताब। ठीक है, इसको क्या कहा जाता है, अकापुल्को खिताब भी कहा जाता है। ये मैक्सिकन ओपन है। ठीक है, तो इसको जीता है वो जीता है यहाँ पे अट्ठावन का सी हो जाए, राफेल नडाल के द्वारा इसको जीता गया मैक्सिकन ओपन 2022। ठीक, इससे संबंधित है, टेनिस से संबंधित है। ठीक है, चलिए ये हो गया आपका करेक्ट आंसर। अगला में देखेंगे, अगले में कहते क्या हैं कि भारत की सादिया तारिक ने किस देश में मास्को स्टार्स चैंपियनशिप 2022 में जूनियर टूर्नामेंट में स्वर्ण पदक जीता है? ठीक है, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। ठीक है, याद रखें गोल्ड मेडल है। अब किस खेल में जीता है तो ये याद रखेंगे, ये आपका हो जाएगा उनसठ का वुशु में। ठीक, वुशु एक खेल होता है, इसमें इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। और मास्को स्टार चैंपियनशिप इस खेल का यहाँ पे मतलब इसका जो चैंपियनशिप ये आयोजित हो रहा है, इससे संबंधित वुशु से। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा। तो कहते हैं यहाँ पर साठ में कि 2022 में भारत सरकार ने किस दिन पोलियो राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस मनाया है? ठीक है, पोलियो राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस 2022 का यहाँ पे आयोजन किया भारत सरकार ने। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा साठ का, वो हो जाएगा यहाँ पे 27 फरवरी। ठीक है, 27 फरवरी को हम क्या करेंगे, पोलियो राष्ट्रीय टीका टीकाकरण दिवस यहाँ पे मनाएंगे। तो याद रखेंगे ऑप्शन नंबर यहाँ पे एकदम करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए बैटरी लो हो गई, कोई दिक्कत नहीं, आपकी नहीं होनी चाहिए। तो कहते हैं कि यहाँ पर आप देखिए जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन जो आपके दस नंबर के आने हैं जनरल अवेयरनेस। ठीक है, तो इसमें कहते क्या है कि किस भारतीय समुदाय ने भारत में पहली क्रिकेट क्लब की स्थापना करी थी। ठीक है, पहला जो क्रिकेट क्लब है भारत में वो किस समुदाय के द्वारा खोला गया, तो याद रखेंगे ये पारसी हो जाएगा। ठीक है, जो पारसी समुदाय है इसके द्वारा सबसे पहला क्रिकेट स्थापना करी, यानी क्रिकेट क्लब की स्थापना करी गई। क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पे बासठ में कहते क्या है, जो मलेरिया दिवस है ना वो कब मनाया जाता है, ठीक है। जो मलेरिया दिवस है ये कब मनाया जाता है, तो बासठ का राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा यहाँ पर आपका ए वाला, ठीक है। पच्चीस अप्रैल को मलेरिया दिवस के रूप में हम सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। पच्चीस अप्रैल को मलेरिया दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। पीडीएफ कोर्स चाहिए पीटी का तो डिस्क्रिप्शन से यहाँ पर आप ले सकते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, क्वेश्चन नंबर तिरसठ कहता है कि पुस्तक द जिगजैग वे किसने लिखी है, ठीक है। एक पुस्तक का नाम है जिसका नाम है द जिगजैग वे, ठीक है। यह पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है, तो तिरसठ का जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा यहाँ पे अनीता देसाई, ठीक है। अनीता देसाई के द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे एकदम सही बनेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं ना कि राष्ट्रीय प्रतिरक्षा विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थित, ठीक है। प्रतिरक्षा का मतलब क्या होता है, जो इम्यूनोलॉजी होता है, ठीक है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इम्यूनोलॉजी जो है वो कहाँ पर स्थित है, तो इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो ये होगा क्या आपका नई दिल्ली, ठीक है। नई दिल्ली में स्थित है राष्ट्रीय प्रतिरक्षा विज्ञान संस्थान, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे एकदम करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे अगर देखें तो कहते हैं कि बेगल शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है, ठीक है। एक यहाँ पे देखिए जो बेगल है ना, इस शब्द का प्रयोग जो है वो किस खेल में किया जाता है ये आपको बताना है। तो याद रखेंगे पैंसठ का जो राइट आंसर होगा दोस्तों यहाँ पर वो हो जाएगा आपके लिए ए वाला, ठीक है। टेनिस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बेगल शब्द का उपयोग टेनिस में किया जाता है, ठीक है। टेनिस में इसका उपयोग किया जाता है बेगल में, ठीक है। यहाँ पे देखिए नाइट वॉचमैन से रिलेटेड एक टर्म आता है तो वो यहाँ पर आपका क्रिकेट में किया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा तो कहते हैं यहाँ पर कि बहुजन हिताय बहुजन सिखाए किसका ध्येय वाक्य है, ठीक है। एक वाक्य है बहुत फेमस हुआ था, तो बहुजन हिताय बहुजन सुखाय ये किसका ध्येय वाक्य है, तो याद रखेंगे छाछठ का राइट आंसर होगा आपका सी वाला, ठीक है। ये होगा क्या यहाँ पर ऑल इंडिया रेडियो की तरफ से यहाँ पर इसका एक ध्येय वाक्य है, यानी कि मोटो वाक्य है जो कहते हैं ना मोटो, तो वो किस चीज़ का है, वो है आपका ऑल इंडिया रेडियो का बहुजन हिताय बहुजन सुखाय, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन में देखिए तो कहते क्या है यहाँ पर कि कैलाश पर्वत को हिलाता रावण, ठीक है, भारतीय मूर्तिकला की उत्कृष्ट कृतियों में से एक है जो पाई जाती है कहाँ पर, ठीक है। कैलाश पर्वत जो है बेसिकली यहाँ पर ये कहाँ पाई जाती है ये आपको बताना है। तो सिक्सटी सेवन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, एलोरा की गुफाओं में आप कैलाश पर्वत को देखते हैं तो ये आपका सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको एक यहाँ पे एक स्टेटमेंट दिया हुआ है, एक तरीके से कह सकते हैं ना लोकोक्ति भी है, तो वो यहाँ पर आपका इधर कैलाश पर्वत को हिलाता रावण, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे कहता क्या है कि सांडो, सांडो जो होते हैं, सांड होते हैं ना, सांड, सांडों को वश में करने के लिए एक खेल खेला जाता है जिसका नाम है जल्लीकट्टू, ठीक है। यह खेल जो है वह बेसिकली किस राज्य में आयोजित होता है, ठीक है। जल्लीकट्टू खेल जो है वो किस राज्य में आयोजित होता है? तो अड़सठ का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका अड़सठ का वो हो जाएगा सी, ठीक है। तमिलनाडु का ये खेल है, अभी हाल ही में हुआ क्या था, इस पर रोक भी लग गई थी, ठीक है। ये जल्लीकट्टू बहुत फेमस है यहाँ पर, ये सांडों को वश में करने का खेल है। जैसे फ्रांस नहीं है वहाँ पर क्या होता है, सांड से वो लड़ाई का खेल होता है, ऐसे ही यहाँ पे भी हुआ करता था। क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा, ठीक है। अगले में कहते क्या है कि जलवायु परिवर्तन के संदर्भ में स्टॉकहोम सम्मेलन कब हुआ था? पहला पहला यहाँ पे बोला गया कि जो स्टॉकहोम सम्मेलन है ना वो कब हुआ था। सम्मेलन का मतलब स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस जो है कब हुई थी? तो 69 का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर उन्नीस सौ बहत्तर में, ठीक है। उन्नीस सौ बहत्तर इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये स्टॉकहोम सम्मेलन संबंधित है, स्टार लगा के इसको याद कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। सत्तर में देखिए तो कहते हैं अत्यधिक प्रदूषणकारी उद्योग किस कोटि में आते हैं, ठीक है। जो प्रदूषण फैलाने वाले उद्योग होते हैं ये किस कोट में आते हैं, बेसिकली इनको क्या किया जाता है, कलर से डिनोट किया जाता है। तो सत्तर का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे बी। रेड होते हैं ना, क्योंकि बहुत ज़्यादा फैलाते हैं तो डेंजर हो जाते हैं, और डेंजर का साइन क्या होता है कलर में, वो रेड होता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका जनरल अवेयरनेस का सेक्शन। अब चलते हैं अगली ओर। तो दोस्तों चलिए यहाँ पे एक मैथ के पांच क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए उनको कर लेते हैं, ठीक है। पाँच में देखिएगा तो कहते हैं किसी संख्या का पैंतीस परसेंट प्राप्त करने के लिए उस संख्या को निम्नलिखित में से किससे गुणा करना पड़ेगा, ठीक। क्वेश्चन के बाद समझिएगा। तो कहते क्या है यहाँ पर, तो देखिए किसी संख्या अगर पैंतीस परसेंट प्राप्त करना है, मान लीजिए वो संख्या जो है हमारी सौ है, ठीक है। सौ का पैंतीस परसेंट कितना होगा, ठीक है, सौ का पैंतीस परसेंट कितना होगा, पैंतीस हो जाएगा, ठीक है। अगर सौ का पैंतीस हमको प्राप्त करना है तो यहाँ पर देखिएगा कितनी से गुणा करना पड़ेगा। तो ऑप्शन की तरफ चलते हैं, तो मान लीजिए हम इसको लेते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, सौ का पैंतीस परसेंट प्राप्त करने के लिए हम इससे अगर गुणा कर देते तो बीस चक्कू सौ, बीस पंचे सौ हो जाएगा और पाँच सत्ते पैंतीस हो जाएगा। तो पैंतीस हमारा आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा। यानी कि सौ को सौ गुणा सात बटे अगर हमें बीस रखेंगे तो यहाँ पे काटेंगे तो पाँच सत्ते पैंतीस आ जाएगा, यानी कि हमको सौ का पैंतीस प्राप्त हो जाएगा अगर हम सात बटे बीस से इसको गुणा कर देंगे। बहुत आसान था। अगला क्वेश्चन देखिए, तो कहते क्या हैं कि सात पॉइंट सात बार का मान आपको ज्ञात करना, सात पॉइंट सात बार का मान आपको ज्ञात करना है। तो होगा क्या, देखिए जो बार होता है उसको हम यहाँ पे छोड़ लेते हैं, तो होता क्या वैसे यहाँ पे सेवन पॉइंट सेवन है तो क्या हो जाएगा सेवहत्तर पॉइंट सतहत्तर माइनस जो बार होता है इसको हम यहाँ पे अलग घटा देते हैं और अपान में जो बार होता है उसके नीचे नौ रख देते हैं, तो क्या हो जाएगा सत्तर बटा नौ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बत्तीस का क्या हो जाएगा बी हो जाएगा, सत्तर बटा नौ करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिएगा, तो आसान से क्वेश्चन आते हैं मैथ में। तो कहते हैं यहाँ पे कि चौबीस विद्यार्थियों की एक कक्षा का औसत पैंतीस किलोग्राम है, ठीक है। चौबीस विद्यार्थियों की कक्षा का औसत पैंतीस किलोग्राम, ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पे देखिएगा, अब इनको कुल पहले निकाल लेते हैं। चौबीस विद्यार्थियों को कुल कुल निकाले, कुल कैसे निकालते हैं, आ, कुल निकालने के लिए कहते हैं चौबीस गुणे पैंतीस कर लेंगे, ठीक है। चौबीस गुणे हम अगर पैंतीस कर लेंगे तो यहाँ पर इसका कुल आ जाएगा। अब इसके बाद जो क्वेश्चन को थोड़ा सा और पढ़िए तो इसमें कहते क्या हैं कि शिक्षक का भार भी सम्मिलित कर लिया जाए, ठीक है, उसमें तो क्या होगा, तो यहाँ पर उसका जो औसत भार है वो 400 ग्राम बढ़ जाता है, ठीक है, औसत भार जो वो 400 ग्राम बढ़ जाता है। तो अब हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे वो यहाँ पर आपको दिखाते हैं, ठीक है। तो इसका कुल जो आ जाएगा तो यहाँ पे इसको थोड़ा सा मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 840 हो जाएगा टोटल, ठीक है। ये 24 की बात कर रहे हैं, 24 लोगों का 840 है टोटल, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ देखिएगा, ये चार आठ सौ चालीस था, अब इसमें से एक टीचर बढ़ा तो ये 25 हो जाएंगे, ठीक है, एक टीचर बढ़ा 25 हो जाएंगे, और औसत भार जो है 400 ग्राम बढ़ गया, 400 ग्राम वो बढ़ गया, ठीक है। तो औसत भार अगर 400 ग्राम बढ़ गया तो हम इसको अब आगे कैसे सॉल्व करेंगे वो देखिएगा, ठीक है। तो होगा क्या यहाँ पे देखिए, अब क्या होगा, 400 ग्राम बढ़ा कितने पे, ठीक है, 400 ग्राम कितने पे बढ़ा है, यहाँ पर 24 लोगों पे बढ़ा हुआ है, ठीक है। 400 ग्राम जो है आपका वो 24 नहीं 25 पे बढ़ा है, क्योंकि एक टीचर भी सम्मिलित है। तो 25 को अगर यहाँ पे हम डिवाइड करें 25 से तो कितना आ जाएगा, पॉइंट आठ आ जाएगा, पॉइंट आठ ग्राम आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा। अब टोटल हमारा एवरेज कितना हो जाएगा, पैंतीस पॉइंट आठ ग्राम हो जाएगा, ठीक है, हो गया। अब पैंतीस पॉइंट आठ ग्राम 25 लोगों का औसत आ गया, तो इसको भी हम कुल निकाल लेंगे। कुल कैसे निकालेंगे, पैंतीस पॉइंट आठ को यहाँ पे हम 25 से क्या करेंगे, गुणा कर देंगे, ठीक है। तो ये हमारा कितना आ जाएगा, सात सौ पंचानवे आ जाएगा, ठीक है। ये सात सौ पंचानवे आया, ये आठ सौ चालीस आया, ठीक है। आठ सौ चालीस में से अगर सात सौ पंचानवे घटाएंगे तो हमारा पैंतालीस इसका करेक्ट आंसर है, यानी कि वो कितने का टीचर था, टीचर जो है पैंतालीस किलोग्राम का था, ठीक है, याद रखेंगे। ये अच्छा क्वेश्चन था आपके लिए। अगला क्वेश्चन देखिए चौंतीस में, चौंतीस में कहा क्या गया यहाँ पर, चौंतीस में देखिए तो ये आपको यहाँ पे क्वेश्चन दे रखी है, ठीक है। तो सिंपल से करना है कि हम इसको हल करते चलेंगे। तो देखिएगा दो की पावर जो तीन होती है, दो की पावर तीन कितनी आठ होती है, क्योंकि दो गुणा दो गुणा दो, दो दूनी चार दूनी आठ होती है। तो यहाँ पे देखिएगा दो की पावर, अब यहाँ पे देखिए आपको लिया होती है कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा ऊपर, नीचे कितना हो जाएगा चार का होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए भाग में दिया हुआ है तो सौ का क्या हो जाएगा, ये आपका दस हो जाएगा, दस का रूट सौ होता है, ये सात का होता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए अब पाँच की पावर तीन जो होती है ना उसका होता है एक सौ पच्चीस, ठीक है। यहीं तो आपको तीन दिया हुआ ऑलरेडी, तो ये कितना हो जाएगा यहाँ पे पाँच हो जाएगा, ठीक है, ये पाँच हो जाएगा। अब यहाँ पे करेंगे क्या, और कट जाएगा, ये एक बटा दो हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, एक बटा दो हो जाएगा, ये भाग में है। अब थोड़ा सा यहाँ पे आइए तो देखिए एक बटा दो और इसको भाग कर गुणे में चेंज करने इसको पलट देंगे तो ये हो जाएगा दस, सात बटा दस हो जाएगा नीचे, फिर यहाँ पे गुणा पाँच हो जाएगा, पाँच दूना दस हो जाएगा, ठीक है, हो गया क्या सात बटे चार आपका राइट आंसर होगा, सात बटे चार ही हो गया। अब देखिए इसको थोड़ा सा सॉल्व करेंगे तो चार से भाग देंगे तो चार एक कम चार जाएगा, ठीक है, तीन हासिल बचेगा तो क्या होगा एक सही तीन बटा चार आपका करेक्ट होगा, यानी कि बी यहाँ पे एकदम करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर जो पैंतीस कहता है, दो धनात्मक संख्याओं का योग यहाँ पे चार सौ है तो x प्लस वाई मान लेते हैं, ये चार सौ है। फिर अंतर जो रहेगा x माइनस वाई जो है वो कितना है, वो आपका सौ है। अंतर आपको सौ दे रखा है x माइनस वाई और x प्लस वाई यहाँ पे चार सौ है, ठीक है। दो धनात्मक संख्या है, मान लीजिए x और वाई वो धनात्मक संख्या है, तो ये हो गया यहाँ पर। अब देखिएगा करते क्या हैं इसमें, अब इसको दो इक्वेशन हमको मिल गई, अब क्या करेंगे, इनके साइन चेंज हो जाते हैं, आप सभी को पता है, तो ये ये माइनस में हो जाएगा, ठीक है, ये जिसका कुछ ना प्लस होता है ये यहाँ पे प्लस में हो जाता है, ये माइनस प्लस कट जाएंगे, कट जाएंगे नहीं, ये माइनस हो जाएगा, तो चार सौ से सौ में घटेगा कितना हो जाएगा, तीन सौ बचेगा, यहाँ पे कितना टू वाई बचेगा। अब जो वाई की वैल्यू आ जाएगी वाई की वो डेढ़ सौ आ जाएगी, ठीक है। अब वाई की वैल्यू अगर डेढ़ सौ आ गई है तो हमको इक्वेशन पहले से पता है एक्स प्लस वाई चार सौ होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए y की अगर वैल्यू रखेंगे तो क्या हो जाएगा, x बराबर चार सौ में से डेढ़ सौ घट जाएगा तो कितना हो जाएगा, ठीक है, ये आपका ढाई सौ हो जाएगा, ठीक है। तो बोला गया ना कि एक तो वैल्यू हमको ढाई सौ मिल गई, एक यहाँ पे डेढ़ सौ मिल गई, ठीक है। इन दोनों को जोड़ के देखिए तो आपको चार सौ मिल जाएगा, घटा के देखेंगे तो आपको सौ अंतर मिलेगा। तो बोला गया सबसे बड़ी संख्या कौन, बड़ी कौन सी, ढाई सौ है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे एकदम करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब चलते हैं, पांच क्वेश्चन आपके हिंदी या ग्रामर के पूछे जाने हैं। तो छत्तीस में कहा गया कि शुद्ध वाक्य आपको बताना है, तो उज्जवल जो है वो कैसे लिखा जाता है, तो देखिए इसमें जो दो जा होते हैं दोनों हाफ होते हैं, ठीक है, ये होता है आपका, तो ये क्या हो जाए ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखिए तो कहते हैं मूक का यहाँ पे विलोम शब्द क्या है, मूक का मतलब क्या है, जो नहीं बोलता है, बहुत कम बोलता है, तो मूक का होगा क्या, इसका ऑप्शन देखेंगे तो वाचाल लिखा, तो देखिए यहाँ पर आपको डी देखने को मिल रहा है, तो वाचाल यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अड़तीस में देखिए तो कहते हैं अनुज्ञा शब्द का समानार्थी शब्द क्या होगा, अनुज्ञा का समानार्थी मतलब क्या है, पर्यायवाची पूछा गया है। तो अड़तीस का जो राइट आंसर है दोस्तों वो क्या हो जाएगा यहाँ पर, अड़तीस का राइट आंसर हो जाएगा आपके लिए डी वाला, यानी कि अनुज्ञा का मतलब होता है अनुमति देना, ठीक है, ये डी हो गया करेक्ट आपका। चलिए उनतीस में यहाँ पे देखिएगा तो कहते क्या हैं निम्नलिखित में से पुल्लिंग आपको बताना है, तो इसमें पुल्लिंग कौन सा हो जाएगा, देखिए शिक्षा क्या होता है, अब शिक्षा जो है ये आपको देखने को मिलता है कि उनतालीस में शिक्षा को हम यूज कर लेते हैं सेंटेंस में, तो अगर शिक्षा होती है, ठीक है, फिर मुर्गी होती है, हवा हो बहती है, और दही जो है अच्छा होता है, ठीक है, दही अच्छा होता है, हवा अच्छी होती है, शिक्षा अच्छी होती है, मुर्गी अच्छी होती है, ऐसे आप इसको यूज करके देख सकते हो। तो डी आपका करेक्ट हो जाएगा, डी जो है आपका ये मेल है, मेल मतलब क्या पुल्लिंग है। चालीस में कहते हैं कि जिसकी बराबरी का दूसरा ना हो, ठीक है, जिसकी बराबरी का कोई और है ही नहीं, दूसरा है ही नहीं पूरे विश्व ब्रह्मांड में, तो ये होता क्या है, अद्वितीय होता है। वो कौन सा होता है, वो होता है अद्वितीय, यानी इसके जैसा और कोई है ही नहीं, सिर्फ एक यूनिक सिंगल पीस बना हुआ है, ठीक है। याद रखेंगे चालीस का आपका राइट आंसर हो जाएगा ए वाला।
अब दोस्तों क्या होगा, अब यहाँ पर आपको पैसेज मिल जाएंगे, ठीक है। अब क्या होगा, देखिए पैसेज आपके एग्जाम में पंद्रह नंबर का आना है, जिसमें दो पैसेज आएंगे हिंदी के, एक पैसेज आएगा इंग्लिश का, ठीक है। तो अब यहाँ पे पैसेज कराने से कोई फ़ायदा है नहीं, क्योंकि पैसेज आप लोग देखेंगे भी नहीं, और पैसेज जो है काफ़ी आसान होते हैं, ईजिली आप लोग इसको कर लेते हैं, ठीक है। जैसे पैसेज इकतालीस बयालीस का दो नंबर पैसेज आएगा, तीन नंबर इसमें आपको ग्रामर देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो ये हो गया आपका पैसेज। पैसेज आप वीडियो पॉज करके रीड कर सकते हैं, इसका चलिए मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो इकतालीस है, कहता है कि the four fell down and out to because, ठीक है, the four fell down and out because. तो यहाँ पे देखिए हमने पैसेज में पढ़ा है, तो इसका राइट आंसर होगा क्या, वो हो जाएगा यहाँ पे they thought they were ill, ठीक है। ये पैसेज पढ़ेंगे तो आपको इसमें से आंसर ढूंढने में मदद मिलेगी। अगला क्वेश्चन कहते हैं यहाँ पर कि world is closest meaning of यहाँ पे विरुलेंट क्या होगा, ठीक है। विरुलेंट जो है इसका क्लोजेस्ट का मतलब होता है यहाँ पे सिनोनिम्स, ठीक है, यानी जिसको हिंदी में पर्यायवाची कहते हैं, ठीक है। तो पर्यायवाची इसका क्या होगा विरुलेंट का, तो बयालीस का राइट आंसर होगा दोस्तों यहाँ पर वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, इसको कहते हैं वायरल होगा, ठीक है, वायरल जो वायरुलेंट होता है यानी कि वायरल चीज़ होती है। अब आगे देखिएगा तो कहते हैं यहाँ पे तिरालीस में, तो कहते हैं कोई एक सेंटेंस है आपको दिया हुआ, इसमें एक एरर है, तो देखिएगा तो कहते हैं द मीटिंग एडजर्नड अब्रप्टली, तो यहीं पे आपको देखने को मिल जाता है कि इसी में आपको एरर देखने को मिलता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे ए ऑप्शन जो है बिल्कुल गल सही हो जाएगा क्योंकि इसमें आपको एरर है। चौवालीस में देखिए तो यहाँ पर आपको कहते हैं कि आ, अरेंज करना है, ठीक है, रीअरेंज करना है ताकि आपको एक वर्ड मिल जाए, बढ़िया मतलब सेंटेंस मिल जाए। तो quite happy I was the first prize to receive. अब इसको कैसे यहाँ पे हम मेंटेन करेंगे ग्रामर को देखते हुए ताकि हमारा आंसर बिल्कुल सही हो जाए, ठीक है। तो क्या होगा यहाँ पे इधर से देखिए I was, क्योंकि यहाँ पे जो आई है, ठीक है, सब्जेक्ट तो पहले आएगा, तो I was, ठीक है। उसके बाद क्या हो जाएगा क्वाइट हैप्पी, मैं बहुत खुश था। आ, आ, उसके बाद क्या हो जाएगा यहाँ पर, उसके बाद हो जाएगा to receive the first prize, ठीक है। ये प्राइज जो है लास्ट में जाएगा क्योंकि ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है। रिसीव क्या होगी, ये आपकी वर्ब हो जाएगी, तो क्या हो जाएगा I was, ये सबसे पहले होगा I was quite happy to receive the first prize, यानी कि मैं बहुत खुश था पहला प्राइज पा करके। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे एकदम करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए करते हैं यहाँ पे फेमिनाइन जेंडर ऑफ एस, ठीक है। एस का मतलब यहाँ पे एस जो होता है ये गधा वाला एस है, ठीक है, गधा वाला, ठीक है। तो उसका फेमिनाइन जेंडर का मतलब क्या होता है, अब एस जो है ये तो मेल होता है, जो फीमेल जेंडर होती है फीमेल उसको क्या कहते हैं, तो पैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका सी, यानी कि उसको कहते हैं जेनी, ठीक है। क्या होगा जेनी उसको कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे एकदम करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे एकदम करेक्ट हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पर। तो दोस्तों अब क्या गद्यांश वन गद्यांश टू है, ठीक है। गद्यांश कराने से कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है, तो गद्यांश आप लोग अपने हिसाब से कर लीजिएगा। तो अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो बहत्तर अड़तीस अस्सी चालीस इक्यासी पे यहाँ पर आप हमको मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पर आपको फुल कोर्स का पीडीएफ मिल जाएगा जिसमें आपको हर एक चीज़ आपको मिल जाएगी, ठीक है। जिससे आपके मार्क्स बहुत अच्छे यहाँ पर आपके आने वाले हैं पीटी के लिए। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो जितना इंपॉर्टेंट था जीके जीएस भूगोल हिस्ट्री ज्योग्राफी साइंस जितना भी इंपॉर्टेंट था पीटी के लिए वो सब हमने इस कंप्लीट यहाँ पे मॉक टेस्ट में कंप्लीट किया है। तो उम्मीद है आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। Thank you so much.